भारतीय जनता पार्टी की बुनियाद श्यामाप्रासाद मुख़र्जी ने 1951 में बनी भारतीय जनसंघ के रूप में डाली थी। हालांकि 1977 में आपातकाल खत्म होने के बाद बनी जनता पार्टी में जनसंघ का विलय कर दिया गया था। 1980 में जनता पार्टी खत्म होने के बाद अटल बिहारी वाजपेयी ने पूर्व जनसंघ के नेताओं के साथ भारतीय जनता पार्टी का निर्माण किया। 1984 के लोकसभा चुनावों में केवल दो सीटें जीतने वाली पार्टी 1996 के संसदीय चुनावों में सबसे बड़े दल के रूप में उभरी और वाजपेयी के नेतृत्व में 13 दिनों की सरकार बनी। फिर 1998 में भजपा के नेतृत्व में केंद्र में बनी एनडीए सरकार एक वर्ष चली। हालांकि इसके बाद 1999 में हुए संसदीय चुनावों में एनडीए को पूर्ण बहुमत मिला और वाजपेयी के नेतृत्व में बनी सरकार पूर्ण कार्यकाल पूरा करने वाली पहली गैर कांग्रेसी सरकार साबित हुई। हालांकि 2004 के आम चुनाव में भजपा को हार खानी पड़ी और अगले 10 वर्षों तक उसने संसद में मुख्य विपक्षी दल की भूमिका निभाई। लेकिन 2014 में नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में उसे भारी जीत मिली और पूर्ण बहुमत के साथ केंद्र में सरकार बनी। राष्ट्रवादी सिद्धांतों के साथ जम्मू और कश्मीर के लिए विशेष संवैधानिक दर्जा खत्म करना, अयोध्या में राम मंदिर का निर्माण करना और सभी के लिए समान नागरिकता कानून पार्टी के मुख्य मुद्दे लेके बहुमत हासिल की।